किसान भाइयों, आज मैं मैहर तहसील के गांव दुबेही में आया हुआ हूं। यहां हमारे किसान भाई ने बायर के रेजेंट अल्ट्रा का छिड़काव इस गेहूं की फसल में किया था। आप देख सकते हैं इस प्लाट से हमने एक पौधा निकाला है गेहूं का। इसकी जड़ भी आप देख सकते हैं और कनखे भी देख सकते हैं। तो हम किसान भाई समझते हैं उनका परिचय और रेजेंट अल्ट्रा का क्या अनुभव रहा, उन्होंने कब छिड़काव किया था इसका, उनसे समझते हैं। सर।
जी सर, अजीत कुमार पांडे सर हैं हम।
जी।
बता रहे हैं सर आपको कि ये पंद्रह बीस दिन हो गए लगभग दवाई आपका ये रिजल्ट अल्ट्रा का उपयोग किए हैं यूरिया के साथ में।
जी। जी जी।
तो इसका बीस दिन में के अंदर अंदर अच्छा इसका रिजल्ट आया है और इसकी जड़ें भी बहुत अच्छी।
प्रथम यूरिया के साथ आपने किया था?
जी जी सर, हाँ, प्रथम यूरिया में डाले थे, है ना।
हाँ जी जी।
ये चार किलो ये आप रिजल्ट अल्ट्रा का उपयोग किए थे तो इसका अच्छा पौधा है और बढ़िया घने इसके शाखे आए हैं, है ना, और अच्छी फसल इसकी हमको दिख रही है।
जी जी। जी जी। जी जी। तो आप संतुष्ट हैं इससे?
जी हाँ, बहुत अच्छी संतुष्ट है और और किसानों को हमने बोला कि आप इसी तरह आप उपयोग करिए जो ये रिजल्ट अल्ट्रा है, तो इससे अच्छा गेहूं का रिजल्ट आएगा सर।
जी जी। जी जी। आप देख सकते हैं किसान भाइयों, इसमें इन्होंने रेजेंट अल्ट्रा छिड़काव किया था। जड़ की आप ग्रोथ देख सकते हैं, जड़ की कितनी बेहतरीन ग्रोथ हुई है। साथ में इसमें कनखे का भी अच्छा विकास हुआ है। यदि जड़ का अच्छा विकास होता है, अच्छी ग्रोथ होती है, तो जो किसान भाई खाद डालते हैं या पानी लगाते हैं तो जड़ से ज़्यादा से ज़्यादा उसका अवशोषण होता है और पौधा बहुत अच्छा परिपक्व होता है। मैं थोड़ा सा कहूँगा आप पास आइए और दिखाइए इस पेड़ को अच्छे से थोड़ा सा। इसमें देखिए जड़ का कितना बेहतरीन ग्रोथ और इसमें पौधे के कनखों का भी अच्छा विकास हुआ है। इसमें इन्होंने रेजेंट अल्ट्रा का छिड़काव किया था। एक बार फसल भी दिखा सकते हैं हमारे दूसरे किसान भाइयों को वीडियो के माध्यम से, कैसी फसल है। तो सर आप अपना आ, वो मोबाइल नंबर दे दीजिए।
मोबाइल नंबर है sir nine one seven nine seven one four one three one sir.
जी जी। और इस वीडियो के माध्यम से आप दूसरे किसान भाइयों को क्या सलाह देंगे?
जी हम तो यही सलाह देंगे सर कि यही रिजल्ट अल्ट्रा का आप ही उपयोग करिए एक बार और फिर देखिए इसका कैसे रिजल्ट आता है सर।
जी। किसान भाई गेहूं के अलावा भी रेजेंट अल्ट्रा का छिड़काव प्याज की फसल में कर सकते हैं, धान की फसल में, क्योंकि शुरुआती अवस्था जब वनस्पतिक विकास होता है उस समय जड़ का विकास होना बहुत ज़रूरी होता है। रेजेंट अल्ट्रा जड़ का विकास भी करवाता है, साथ ही जो जड़ में रस चूसक कीट हानि पहुंचाते हैं उनको भी खत्म करता है। बहुत बहुत धन्यवाद सर आप।
जी सर, धन्यवाद सर।